पुद्पत्ती ग्रंद अध्याय दो इस प्रकार आकाश तताप्रत्वी और जो कुछ उनमें है सबकी सृष्टी पूरी हुई साथवे दिन इश्वर का किया हुआ कार्य समाफ्थ हुआ उसने अपना समस्त कार्य समाफ्थ कर साथवे दिन विश्राम किया इश्वर ने साथवे दिन को आशरवाद दिया और उसे पवित्र माना क्योंकि उस दिन उसने सृष्टी का समस्त कार्य समाफ्थ कर दिश्राम किया था यह है आकाश और पृथ्वी की उत्पत्तिक का व्रटांध जिस समय प्रभु ईश्वर ने प्रत्वी और आकाश बनाया उस समय प्रत्वी पर ना तो जंगली पौधे थे और ना खेतों में घास उगी थी क्योंकि प्रभु ईश्वर ने प्रत्वी पर पानी नहीं बरसाया था और कोई मनिश्य भी नहीं था जो खेती बारी करे किन्तु भूमी में से जल प्रवाह निकले और समस्त धर्ती सींचने लगे प्रभू ने धर्ती की मिट्टी से मनिश्य को गड़ा और उसके नतनों में प्राण वायू फूम दी इस प्रकार मनिश्य एक संजीव सत्व बन गया इसके बाद इश्वर ने पूर्व की और अधन में एक वाटिका लगाई और उसमें अपने द्वारा गड़े इस मनिश्य को रखा प्रभू इश्वर ने धर्ती से सब प्रकार के व्रक्ष उगाए जो देखने में सुंदर थे और जिनके फल स्वादिष्ट थे वाटिका के बीचों बीच जीवन व्रक्ष था और भले बुरे के ग्यान का व्रक्ष भी अदन से वाटिका को सीचने वाली एक नथी निकलती थी और वहाँ वर चार धाराओं में विभाजित हो जाती थी पहली धारा का नाम पिशोन है यह वर धारा है जो पूरे हवीला देश के चारों और बहती है वहाँ सोना पाया जाता है उस देश का सोना अच्छा होता है वहाँ गुगल और घिमोत भी मिलते हैं दूसरी धारा का नाम गिहोन है यह कुछ देश के चारों और बहती है तीसरी धारा का नाम दजला है यह असुर के पव्व तीसरी धारा का नाम दजला है यह असुर के पूर्व में बहती है चौती धारा का नाम फुराद है प्रभु ईश्वर ने मनिश्य को अधन की वाटिका में रग दिया जिससे वह उसकी खेती बारी और देखरे करता रहे प्रभु ईश्वर ने मनिश्य को यह आदेश दिया तुम वाटिका के सब भी व्रक्षों के फल खा सकते हो किन्तु भले भुरे के ज्ञान के व्रक्ष का फल नहीं खाना क्योंकि जिस दिन तुम उसका फल खाओगे तुम अवश्य मर जाओगे प्रभू ने कहा अकेला रहना मनुश्य के लिए अच्छा नहीं इसलिए मैं उसके लिए एक उप्युक्त सहयों की बनाऊंगा तब प्रभू ने मिट्टी से पृत्वी पर के सभी पशुओं और आकाश के सभी पक्षियों को गड़ा और यह देखने के लिए कि मनुश्य उन्हें क्या नाम देगा वह उन्हें मनुश्य के पास ले चला क्योंकि मनुश्य ने प्रत्यक को जो नाम दिया होगा वही उसका नाम रहेगा मनुश्य ने सभी घरेलू पशुओं आकाश के पक्षियों और सभी जंगली जीव जन्तुओं का नाम रखा किन्तु उसे अपने लिए उप्युक्त सहयोगी नहीं मिला तब प्रभु ईश्वर ने मनुश्य को गहरी नीन में सुला दिया और जब वह सो गया तो प्रभु ने उसकी एक पस्थली निकाल ली और उसकी जगय को मास से भर दिया इसके बाद प्रभु ने मनुश्य से निकाली हुई पस्थली से एक स्त्री को गड़ा और उसे मनुश्य के पास ले गया इस पर मनुश्य बोल उठा यह तो मेरी हड़ियों की हड़ी है और मेरे मास का मास इसका नाम नारी होगा क्योंकि यह तो नर से निकाली गई है इस कारण पुरुष अपने माता-पिता को छोड़ेगा और अपने पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक शरीर हो जाएंगे वह मनुष्य और उसकी पत्नी दोनों नंगे थे फिर भी उन्हें एक दूसरे के सामने लज्जा का अनभव नहीं होता था